नमस्कार, मैं vikram singh। ये Bihar बोर्ड का क्वेश्चन पेपर जो आज आया हुआ है उनको आप देखें, इनका सॉल्यूशन देखा बता रहा हूं मैं आपको। फर्स्ट क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करना है आपको। यहां पर कुछ एमसीक्यू है, देखें। लिखा हुआ है प्रश्न 1 से 35 तक के प्रत्येक प्रश्न के, के साथ चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक सही है। अपने द्वारा चुने गए सही विकल्प को ओ एम आर शीट पर चिन्हित करें। देखें, फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, कॉपर धातु का शोधन निम्नलिखित में से किस, अ, विधि द्वारा पृथक किया जाता है? तो इनका शोधन किस तरह किया जाता है यहां पर देखेंगे। फर्स्ट है वैद्युत अपघटन शोधन, दूसरा है मंडल परिष्करण, तो तीसरा है वर्णलेखीय और चौथा है कोई नहीं। इनका इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, मैं हिंदी में बता देता हूं आपको। यहां पर लिखा है शोधन यानी प्योरिफिकेशन, यार प्योरीफाई कैसे किया जाता है इसको कॉपर धातु को। तो यहां पर आपका दिया गया वैद्युत अपघटन यानी इलेक्ट्रोलाइटिक प्योरीफाइंग होता है, ये ध्यान रखेंगे। इसका फर्स्ट आंसर ए है। सेकंड है PCl5 एक है। PCl5 जब टूटता है तो PCl3 और Cl2 बनाता है यानी क्लोरीन देता है, और क्लोरीन के साथ जिनकी भी अभिक्रिया होती है उनका ऑक्सीडेशन होता है यानी ऑक्सीकरण होगा। तो इसका आंसर है ऑक्सीकारक का काम करता है ये। थर्ड है पॉलीथीन एक बहुलक है। फर्स्ट है ईथेन का, एथीन का, प्रोपीन का, इथाइन का। पॉलीथीन, पॉलीथीन एथीन का, एथीन यानी C H two C H two का बहुलक है। K two, K four F E C N six में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या होगी, के का प्लस फोर है, सी एन का माइनस सिक्स है, तो इसका बच गया चार में, अ, छह में चार गया तो दो ही बचेगा, तो प्लस टू होगा। इसका आंसर होगा ए। लोहे का मुख्य अयस्क है मैग्नेटाइट, सिडेराइट, हेमेटाइट, हेमेटाइट और ये लिखा हुआ है सभी, सभी इसका आंसर होगा। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है धातु, अधातु, अधातु है, नॉन मेटल्स। K three F E C N six एक है उपसंयोजी यौगिक है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, बी है आंसर।
अल्कोहल का क्रियाशील मूलक है, तो इसका क्रियाशील मूलक मतलब ये होता है कि इसने फंक्शनल ग्रुप पूछा है कि इसका फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, यानी कि क्रियात्मक समूह कौन सा है। तो ये इसका क्रियात्मक समूह होगा डी यानी OH। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रिक अम्ल का सूत्र है HNO3। प्रश्न नंबर टेन है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस जल पर एकत्र नहीं की जा सकती है, जल पर इकट्ठे नहीं की जा सकती, यानी कि वो जल से रिएक्शन कर लेती है। तो वो है, यहाँ पर देखें ऑक्सीजन गैस पूरी तरह नहीं घुलती है, एच टू ओ भी गैस नहीं घुलती है, एन टू गैस भी नहीं घुलती, लेकिन एस ओ टू गैस जो सारी गैस की तुलना में ज़्यादा घुलती है, यानी कि एस ओ टू को जल पर नहीं एकत्र कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस एकल परमाणविक है? Chlorine C L two, helium H E, only H E, यानी बी आंसर इसका राइट है। हीलियम का सूत्र है एच ई। ये स्ट्रक्चर लिखा है, यौगिक का नाम है फिनॉल। अल्कोहल बनने में एल्केन के एक हाइड्रोजन को किस ग्रुप द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है? अल्कोहल बनाने में, बनने में एल्केन के एक हाइड्रोजन को किस ग्रुप द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है? Hydroxyl group, aldehyde group, chloro group, O H hydroxyl group. Oleum में एच टू एस ओ फोर के साथ कौन सा अवयव उपस्थित होता है? S O three gas. H two S O four में एस ओ थ्री मिलाएंगे तो H two S two O seven बनेगा, जिससे ओलियम बनेगा H two S two O seven. एक विधि जिसमें किसी धात्विक अयस्क को हवा की अधिकता में उसके गलनांक से नीचे गर्म किया जाता है उसे कहते हैं। एक विधि जिसमें धात्विक तत्व को हवा की अधिकता में, हवा की अधिकता में जब गलनांक से नीचे गर्म किया जाता है तो उसे निस्तापन नहीं कहते, भर्जन कहते हैं, रोस्टिंग कहते हैं। तो ए आंसर इसका राइट है। ब्यूना एन तथा ब्यूना एस एक संश्लेषित रबर है, बी राइट है। उजला और पीला फास्फोरस है, व्हाइट एंड येलो फास्फोरस है, अपरूप। एच टू एस ओ फोर है एक द्विभास्मिक अम्ल, यानी कि जब ये आ, इसकी बेसिसिटी जो होती है वो टू होती है, क्योंकि ये टूट जाता है दो एच प्लस के रूप में। नाइट्रिक अम्ल तैयार किया जाता है संपर्क विधि ओस्टवाल्ड विधि द्वारा, बी राइट है। आवर्त सारणी के द्वितीय आवर्त में तत्वों की संख्या है आवर्त के द्वितीय आवर्त में, प्रथम में दो तत्व है, द्वितीय आवर्त में आठ तत्व होते हैं, एट। आवर्त सारणी के ग्रुप एक के तत्वों को जाना जाता है। आवर्त सारणी के ग्रुप एक के तत्वों को जाना जाता है क्षारी धातु, ए राइट है इसका। एन एच थ्री में एन का संकरण है S P three, A right है इसका। 24 अमोनिया आर्द्र लाल पत्र को किस रंग में बदल देगा? नीला। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आंसर आसान है इसका, बिल्कुल भी इसमें किसी को एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए स्टूडेंट्स ध्यान रखें कि बहुत ही आसान तरीके से पढ़ा जा सकता है इनको, और ऐसे क्वेश्चन की उम्मीद भी नहीं की जानी चाहिए कि इतना आसान क्वेश्चन आपको मिले, लेकिन इतने आसान क्वेश्चन मिलता है तो आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं। थोड़ी मेहनत करिए, आप सबको यही कहेंगे कि थोड़ी मेहनत करिए। ये Bihar बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है तो आप देख रहे हैं कि इससे सरल कोई क्वेश्चन पेपर हो ही नहीं सकता है। C H three, C H two, N H two को कहा जाता है इथाइल एमीन, ए है आंसर इसका। ज्वर को कम करने वाले, करने के लिए दवाई उपयोगी दवाई होता है ज्वरनाशी। इससे ज्यादा क्या आसान क्वेश्चन होगा बोलिए। शुद्ध जल का पीएच सेवन होता है, कोई भी कठिनाई नहीं है। संक्रमण तत्वों को और भी नाम से जाना जाता है। संक्रमण तत्वों को किस नाम से जाना जाएगा? डी ब्लॉक तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है। या पेट में अत्यधिक अम्ल बनने से रोका जाता है एंटासिड, प्रत्यम्ल antacid, yes A answer right है। एक फेराडे विद्युत कितने कूलाम के बराबर होता है? 96 500 कहाँ पे है भाई? ये बी। कार्बोहाइड्रेट को जलांशित होकर तीन से लेकर के दस तक मोनोसेकेराइड बनाता है, ओलिगोसेकेराइड कहा जाएगा। कहाँ पे है? सी, यस इकतीस का सी। सुक्रोज का सूत्र है C twelve H twenty two O eleven, कहाँ पे है? C twelve H twenty two O eleven B. Thirty three, C H four में सिग्मा बंधों की संख्या होगी चार, सी एच फोर में चार सिग्मा बंध होंगे। डेटॉल का उपयोग किया जाता है एंटीसेप्टिक के रूप में। C H three C O O H का नाम होगा आई यू पी सी में इथेनोइक एसिड, ये ethanoic acid B, B right है। अब इसके बाद लघुत्तरी प्रश्न होगा और हम इनको देखेंगे। इसमें टू मार्क्स का क्वेश्चन है, तो मैं क्वेश्चन बता देता हूँ, अभी इसका आंसर नहीं बताता हूँ। तो जिन लोगों को अभी एग्जाम दिलाना है वो लोग इसको देख लेंगे। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर मैंने तुरंत तुरंत दे दिए हैं। तो क्रिस्टल बिंदु त्रुटि से आप क्या समझते हैं? दो नंबर का है। प्राथमिक सेल से क्या समझते हैं?
फिर इसके बाद है थर्ड क्वेश्चन है, फैराडे के विद्युत अपघटन के प्रथम नियम को लिखो। बहुत आसान है क्वेश्चन। अभिक्रिया की कोटि की व्याख्या कीजिए, दो नंबर का क्वेश्चन है। पांचवा, सांद्र एच एन ओ थ्री को एल्यूमिनियम पात्र में संग्रह करते हैं, क्यों? आप बताइए, क्वेश्चन का आंसर ढूंढिए। सल्फर एस एफ सिक्स बनाता है पर S F, S C L six नहीं, क्यों? जटिल संकुल C U N S three four two plus में सी यू की ऑक्सीकरण संख्या की गणना करें। ऐसे क्वेश्चन अभी दो तीन बार देख चुके हो ऊपर भी। हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु का नाम है आयरन। यस। बी ओ डी और सी ओ डी से आप क्या समझते हो? यस। टेफ्लॉन के एकलक क्या है? अमीनो अम्ल क्या है? C H three C O C H two R C O C N H two की पूर्ण अभिक्रिया कीजिए। तो अभिक्रिया पूर्ण करना है इसको, कुछ नहीं है, अपचयन हो जाता है। चलिए आगे चलें। एल्काइन अमीन अमोनिया से प्रबल क्षार क्यों है? परा, सम, परासरणी दाब को परिभाषित कीजिए, यानी ऑस्मोटिक प्रेशर को समझाना है आपको, परिभाषित कीजिए, डिफाइन करना है। एंजाइम क्या है? चांदी विद्युत का अच्छा सुचालक है क्यों? आदर्श और अनादर्श घोल क्या है, यानी कि सॉल्यूशन के बारे में बताना है। Ideal solution and non ideal solution यानी विलयन क्या है। एल्यूमिनियम के विद्युत अपघटन अवकरण में क्रायोलाइट के उपयोग के क्या लाभ हैं? अब क्वेश्चन फाइव मार्क्स का देखते हैं। समपरा सॉरी परासरणी दाब यानी ऑस्मोटिक प्रेशर को परिभाषित कीजिए। दोबारा क्वेश्चन आ रहा है, सिद्ध करें कि परासरणी दाब एक अणुक एक आणुक संख्यक गुणधर्म यानी कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है। प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए व्यंजक तैयार कीजिए। बॉक्साइट से एल्यूमिनियम निष्कर्षण की विधि को संक्षिप्त में लिखें। क्या होता है जब सोडियम एसिटेट को सोडा लाइम के साथ गर्म किया जाता है? क्या होता है जब कैल्शियम कार्बाइड को जल के साथ अभिक्रिया कराया जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, इनको बना के दिखाइए आप लोग। अभी थोड़ी प्रैक्टिस कर लीजिए, आपके पास ऐसे क्वेश्चन का आंसर होगा। आयोडीन के मुख्य स्रोत क्या हैं? इसे समुद्री घास से कैसे प्राप्त किया जाता है? क्या होता है जब कैल्शियम फॉर्मेट को तेज गर्म किया जाता है? फिर प्रश्न है, मिथेनॉल अमोनिया से अभिक्रिया करता है। इस तरह से यहाँ पर 24 क्वेश्चंस हो चुके हैं और इतने ही क्वेश्चन आते हैं। इतने आसान Question Paper है आप लोगों का। आप लोगों ने बनाए होंगे अच्छा पेपर, मुझे उम्मीद है। और हम कहेंगे कि जिन लोगों का एग्ज़ाम नहीं हुआ है इन प्रश्नों को भी देख लें।
ताकि आपको भी एक आइडिया हो जाए कि कैसे क्वेश्चन पेपर बनाना है। तो बहुत एक स्टूडेंट्स ने मुझे फ़ोन करके बताया, पूछे कि सर इनके आंसर दे दीजिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के, तो मैंने आपके लिए ये छोटा सा वीडियो तैयार किए हैं, तो इनको आप देख लीजिए। तब तक के लिए आ, मैं इसके बाद भी और वीडियोस डालूंगा। तब तक के लिए आपसे अलविदा चाहता हूँ। नमस्कार।